नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Aushadhi and health में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, दवाई संबंधी जानकारी पाने के लिए चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि दोस्तों आपको इस चैनल पे रोज़ाना दवा, घरेलू नुस्खे और health tips संबंधित जानकारियाँ मिलती रहेगी। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे Omnacortil -5 tablet, जो कि एक स्टेरॉइड दवा है। इस दवा के बारे में आज हम आपको बताएंगे इसका इस्तेमाल किन रोगों में किया जाता है, इसके इस्तेमाल करने से क्या-क्या लाभ होता है, इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताएंगे और इसमें कौन सा कंटेंट मिलाकर इस दवा को बनाया गया है। आप जो है इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखें, तभी आपको इस दवा के बारे में अच्छे से जानकारी मिलेगी। दोस्तों अब बात करते हैं Omnacortil -5 tablet के बारे में। यह जो है टेबलेट आपको एक स्ट्रिप में दस टेबलेट मिलेगा और इस दस टेबलेट का जो प्राइस है आपको दोस्तों बहुत ही कम छः रुपये सोलह पैसे मिल जाएगा। दोस्तों यह दवा जो है आपको बहुत ही आसानी से सभी मेडिकल स्टोर पे और मार्केट में मिल जाएगी। इस दवा को जो है मैक्लियोड्स फार्मा कंपनी बनाती है, जो कि फेमस कंपनी है। अब बात कर लेते हैं इसके कंटेंट के बारे में। इसमें जो है Prednisolone 5mg मिला हुआ है। दोस्तों एक बात का ज़रूर ध्यान दें, जब भी आप मेडिकल स्टोर से या मार्केट से दवा लेने जाए तो उसका एक्सपायरी डेट ज़रूर देखें और किसी भी दवा का सेवन करने से पहले आप अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इस दवा का इस्तेमाल किन किन रोगों में किया जाता है, इसके इस्तेमाल करने से क्या-क्या लाभ होते हैं। इस दवा का इस्तेमाल गंभीर एलर्जी या दवा से हुई एलर्जी में, दमा जैसी समस्या, सांस लेने में प्रॉब्लम हो, गठिया जैसी समस्या में, चर्म रोग, त्वचा रोग में इसका इस्तेमाल होता है। घमौरिया, नेफ्रोटिक सिंड्रोम, एलर्जी की वजह से आँखों से पानी आना या आँख उठ जाना या आँख से कीचड़ आना, सोरायसिस जैसी समस्या, इन सब रोगों में इस दवा का इस्तेमाल होता है। दोस्तों अब बात करते हैं इसके डोज के बारे में। इसके डोज के लिए आप अपने डॉक्टर के सलाह के बाद ही इसका डोज लें। दोस्तों इस दवा के कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं, जैसे सिर दर्द, थकान, सीने में जलन, अनिद्रा, रक्तचाप में वृद्धि, ऐसी समस्या हो सकती है। अगर आपको ऐसी समस्या लगे तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें दोस्तों।